Guys, I am Sneha और आज की वीडियो लेक्चर में हम करेंगे CBSE का सैम्पल पेपर सॉल्व और इसमें हम जो क्वेश्चन करने जा रहे हैं वो है क्वेश्चन नंबर 5। तो चलिए फटाफट से देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 क्या है और इसे किस तरीके से करना है। गाइस, अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि यही कुछ चीज़ें हैं जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है और हम आप लोगों के लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेके आते हैं। एंड अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ साथ मैथ्स के क्वेश्चंस इजीली सॉल्व करते हैं कि उनको कैसे ईजीएस्ट वे में सॉल्व करना है वो हम देखते हैं। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी।
गाइस, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 5 ऑफ क्लास 10th का math sample paper, CBSE sample paper, standard term 2, question number 5 ये है। Mrs. Garg recorded the marks obtained by her students in the following table. She calculated the modal class of the students of the cl-, uh, of the class as 45. While printing the data, a blank was left. Find the missing frequency in the table given below. देखिए ये क्या कह रहा है कि Mrs. Garg ने जो भी मार्क्स आए हैं बच्चों के, ठीक है, क्या है मार्क्स आए हैं जो बच्चों के, उसे रिकॉर्ड किया किसमें, table में। ये रही table और इसमें मार्क्स के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड किया है, राइट। अब she calculated the modal class और उसने model, sorry modal marks, she calculated the modal marks of the student. जो modal marks हैं वो क्या कैलकुलेट किया उसने, 45। While printing the data, जब वो डेटा प्रिंट कर रही थी, अब ब्लैंक वाज लेफ्ट, एक ब्लैंक रह गया। Find the missing frequency in the table given below. अब हमें क्या करना है, जो फ्रीक्वेंसी मिसिंग है means this, this we have to find, ये हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो अब ये कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले हमें क्वेश्चन में गिवन क्या है, हमें क्वेश्चन में मॉडल मार्क्स गिवन है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे given mode, modal marks means mode, हमें मोड गिवन है विच इज 45। और अब हमें देखना होगा ये जो मार्क्स ऑब्टेन्ड है इसमें 45 किसमें लाई करेगा, 20 से 40 के बीच में क्या 45 आएगा, नो, तो 45 कहाँ आएगा, 40 टू 60। तो ये हमारी हो जाएगी मॉडल क्लास। क्या हो जाएगी ये हमारी modal class, this one, this will be our modal class, ठीक है, ये हमारी मॉडल क्लास हो जाएगी। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं modal class, modal class is 40 to 60, ठीक है, 40 टू 60 हमारी क्या हो गई, मॉडल क्लास हो गई। और जब, जब हमारा मॉडल क्लास आ गया, हम फटाफट से लिख देंगे यहाँ पे मोड का फॉर्मूला। तो मोड फाइंड आउट करने का हमारा जो फॉर्मूला होता है वो होता है mode is equals to L plus F one minus F zero divided by two F one minus F zero minus F two. आपको ये फॉर्मूलाज याद रखना पड़ेगा, ठीक है। सिर्फ इसका नहीं, मोड, मीन और मीडियन तीनों के फॉर्मूले बहुत ही अच्छे से लर्न कर लीजिए, क्योंकि अगर आपको ये बाकी सब सॉल्व करना आता है और आप फॉर्मूले में ही मिस कर देते हैं तो आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएँगे, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय एच, ये हमारा मोड का फॉर्मूला होता है। Mode is equals to L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two multiply by H. This is our formula of mode, ठीक है। ये मोड का फॉर्मूला है। अब इसके बाद हमारा एल क्या होता है, एफ वन क्या होता है, एफ जीरो क्या होता है, एफ टू क्या होता है और एच क्या होता है। तो यहाँ पे हम यहीं पे लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं एच इज इक्वल्स टू क्या होता है, क्लास इंटरवल, ठीक है। क्लास का जो गैप है, क्लास, क्लास इंटरवल, इसको हम कहते हैं एच, क्लास इंटरवल, जो कि कितना है, 20। कितना हो गया एच, दो सब में कितना कितना डिफरेंस है, कितने कितना का गैप है, 20 का। तो वही हमारा इंटरवल क्या हो गया, हाइट एच, ठीक है। एफ वन हमारा क्या होता है, जो मॉडल क्लास है, ठीक है, जो मॉडल क्लास है उसकी फ्रीक्वेंसी को हम एफ कहते हैं, ठीक है। फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास, ठीक है। ये आप, ये एफ वन हो गए। एफ जीरो क्या होती है, frequency before the modal class, ठीक है। मॉडल क्लास के पहले की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो हमारी एफ जीरो होती है। फ्रीक्वेंसी बिफोर मॉडल क्लास, ठीक है, ये एफ जीरो होता है। और एफ टू क्या होता है, frequency after the modal class, frequency after modal class, अब मैं यहाँ पे सबकी वैल्यूज बता देती हूँ, ठीक है। एच हो जाएगा हमारा ट्वेंटी, एफ वन हमारा हो जाएगा, देखिए एफ वन क्या हो जाएगा, ये ब्लैंक, यहाँ तो कुछ नहीं है, तो आप चाहें तो इसको कुछ भी लेट कर सकते हैं, जैसे सपोज एक्स, एक्स लेट कर लिया, ठीक है। एफ जीरो क्या हो जाएगा, इससे पहले वाला विच इज टेन, और एफ टू क्या हो जाएगा, मॉडल क्लास के बाद वाली फ्रिक्वेंसी जो कि हो जाएगी सिक्स, ठीक है। अब आप लोग को ये लग रहा होगा एच क्या होता है भाई, एच आप ऑलरेडी देख चुके हैं, एच क्या होता है ये भी पता चल गया आपको। अब आप लोग सोच रहे होंगे ये एल क्या होता है, एल, एल क्या होता है हमारा, lower limit of the modal class, lower limit जो भी मॉडल क्लास है, ठीक है, उसकी लोअर लिमिट। मॉडल क्लास ये है, ये लोअर लिमिट होती है और ये अपर लिमिट होती है। क्या होती है ये लोअर लिमिट और ये अपर लिमिट, तो ये लोअर लिमिट को हम एल कहते हैं, ठीक है। तो एल कितना हो जाएगा हमारा फोर्टी। समझ में आ गया आपको। अब हम इसके बाद फटाफट इससे इसे सॉल्व करते हैं कि इसे कैसे सॉल्व करना है। अब देखिए हमें मोड का फॉर्मूला भी गिवन है और हमें मोड भी गिवन है। मोड हमें कितना गिवन है 45, तो यहाँ पे हम 45 लिख देंगे और यहाँ पूरा फॉर्मूला, तो एल की जगह पे 40 प्लस एफ वन हमारा क्या है एक्स माइनस एफ जीरो है हमारा 10 divided by two, F one है X minus F zero is ten minus F two, F two है हमारा सिक्स और साथ में मल्टीप्लाई होगा एच, एच कितना है हमारा ट्वेंटी, ठीक है। ये हमारा इस तरीके से अब सॉल्व होगा। ये हमने फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दी। अब देखिए forty is equals, no, sorry, forty five is equals to forty plus, अब ये एक्स माइनस टेन ऐसे ही रहेगा हमारा, हम चाहें तो ये फोर्टी यहाँ पे प्लस में है, यहाँ जाके माइनस में हो जाएगा, ठीक है। इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस हम इसे सॉर्ट आउट करते हैं। फोर्टी फाइव, ये फोर्टी इधर गया तो माइनस फोर्टी हो गया, ठीक है। इज इक्वल्स टू में हमारे पास क्या बचा, x minus ten upon two को जब एक्स से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया टू एक्स माइनस और माइनस क्या होता है प्लस, तो टेन में सिक्स ऐड किया, ये क्या हो गया सिक्सटीन, बड़ा नंबर टेन था इसके आगे माइनस का साइन, क्योंकि बड़े नंबर के आगे माइनस का साइन है, मल्टीप्लाई ट्वेंटी। समझ में आया। अब देखिए मैंने क्या बोला था, जो हमें फाइंड आउट करना होता है हम उसे अकेला करते चले जाते हैं। अब यहाँ हमें एक्स फाइंड आउट करना है, अब इसके इसे कैसे अकेला करें भाई, तो देखिए सबसे पहले इन दोनों को सॉल्व किया, ये आ गया फाइव, ठीक है। अब कुछ चीजें क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, ये यहाँ डिवाइड में यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे टू एक्स माइनस सिक्सटीन को, यहाँ क्या बचा एक्स माइनस टेन और मल्टीप्लाई ट्वेंटी, ठीक है, ये ट्वेंटी इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, तो इसलिए मैंने ब्रैकेट का यूज कर दिया। तो फाइव टू ज़ा टेन, तो यहाँ पे हो जाएगा टेन एक्स माइनस फाइव को जब हम सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एट्टी, ठीक है, इज इक्वल्स टू ऐसे ट्वेंटी को कर देंगे, ट्वेंटी एक्स हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी को जब टेन से करेंगे तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड। ओके, अब एक्स वाली टर्म एक तरफ कर देते हैं और नॉर्मल टर्म्स एक तरफ कर देते हैं। टेन एक्स यहाँ था, ये इधर आएगा, ये यहाँ पे क्या है, सी आगे का साइन देखते हैं, पीछे का नहीं, यहाँ कुछ नहीं है मतलब प्लस, तो ये प्लस में है तो यहाँ आ जाएगा माइनस, और यहाँ क्या था माइनस टू हंड्रेड। देखिए साइन मत भूलना, ये नहीं कि टू हंड्रेड लिख दिया साइन नहीं लिखा, नहीं, आगे का साइन बहुत मैटर करता है। तो ये माइनस टू हंड्रेड हो गया, ये माइनस एट्टी था तो यहाँ जाएगा तो प्लस एटी हो जाएगा। जब इक्वल टू के दूसरी तरफ जाता है तो साइन चेंज हो जाते हैं। तो ten x minus plus minus, तो ट्वेंटी में से टेन किया तो यहाँ क्या बचा टेन एक्स, लेकिन बड़ा नंबर क्या था ट्वेंटी, तो इसके आगे का साइन यहाँ आ जाएगा। ओके, नाउ टू हंड्रेड में माइनस प्लस इज माइनस, तो टू हंड्रेड में से एटी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ हो जाएगा one twenty, but the bigger number is two hundred, तो साइन यहाँ पे माइनस का। अब क्योंकि यहाँ माइनस है और यहाँ भी माइनस है तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो एक्स अलोन करना है एक्स को क्योंकि हमें एक्स की वैल्यू चाहिए। तो वन ट्वेंटी यहाँ था, ये टेन मल्टीप्लाई में था तो यहाँ पे टेन आ गया डिवाइड में, जीरो से जीरो कैंसिल और एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व। ओके, इस तरीके से एक्स की वैल्यू आ गई। आई होप आपको समझ में आ गया। अगर आपको समझ में आया तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। हर एक यूट्यूबर की सिर्फ इतनी ही नीड होती है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देंगे तो भाई मोटिवेशन और ही बढ़ जाएगी कि वीडियो कैसी लग रही है, हेल्पफुल है नहीं है, अगर कुछ इम्प्रूवमेंट की नीड है तो भी हम इम्प्रूव करेंगे। ओके, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much for watching my videos. Keep watching, keep loving and keep sharing.